तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि आप किसी के भी Facebook अकाउंट से उसका नमबर कैसे निकाल सकते हैं तो दोस्तो ये कोई नई बात नहीं है जो दोस्तो आज मैं इस वीडियो में आपको ट्रिक बताने वाला हूँ वो बहुत एक कमाल की ट्रिक है आप किसी के भी Facebook अकाउंट से किसी का भी नमबर निकाल सकते हैं तो दोस्तो बिना उसकी Permission के आप उसका नमबर कैसे निकाल सकते हैं तो आज की इस वीडियो में दोस्तो हम यही बताने वाले हैं आप लोगों को तो दोस्तो आज की इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और दोस्तो अगर अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको एक Red Color का सब्सक्राइब बटन दिख जाएगा उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें अभी आप देख सकते हैं हम अभी अपने मोबायल फोन में फेस्बूक एकाउंट ओपन करेंगे तो दोस्तो इस सब्सक्राइब देख पार हैं यहां पर हमने जो अपना Facebook है वह ओपन कर लिया है तो जैसे ही यहां पर Facebook को ओपन करेंगे और यहां पर सर्च बार में मालीजे किसी का आप नंबर निकालना चाहते हैं तो सर्च बार में आपको टाइप कर देना होगा मालीजे आप किसी का भी नंबर निकाला जाते हैं तो मालीजे यहां पर मैं इसका नंबर निकालना चाहता हूं अभी आपको दिखाता हूं इसका लड़के का नमबर निकालना हो तो हमें इस पर एक क्लिक कर लेना होगा सच करके और जैसे सच कर्के इसपर क्लिक करेंगे तो इसकी जितने वह प्रोफाल है वह यहां पर उपन हो जाएगी सब्से पहले आपको करना क्या है यहाँ पर नीचे राइड में जाना है और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पर क्लिक करना है तो दोस्तो आपको यह जो कोठे के अंदर यह जो आपको वर्ड दिख रहे हैं आपको इन पर क्लिक कर लेना है जैसे ही आप यहाँ पर klick करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेश दिखाई देगा जैसे ही दोस्तो इस पर klick करेंगे जितनी भी profile का इसका डिटेल होगा वो यहाँ पर बता देगा दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर इसका number है दिया है अगरा अगरा दोस्तों सब यहाँ पर इसकी profile आपको देखने को मिल जाते हैं तो इसी तरीके से आप किसी का भी चाहें तो number निकाल सकते हैं इसमें दोस्तों कोई बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों बस एक click में आप किस सकें कोई चक्र में तो इस तरीके से आप तो इसमें नंबर निकाल सकते हैं ठीक है दोस्तों तो ऐसे ही इस भाई आप यहां इसमें नंबर निकाल सकते हैं तो नमस्कार दोस्तों इस वीडियो को अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प